Hey guys, hi, this is Abhishek, Master Teacher of at Vedantu. कैसी चले बच्चे जिंदगी, कैसे हो मेरे शेर और शेरनियों? Welcome to an amazing session जहां पर आज हम करने वाले हैं ray diagrams of concave lenses. ठीक है, तो इन इस टॉ-, ये टॉपिक बहुत छोटा सा है, ठीक है। मैं आपको इन जनरल बता देता हूं कि आज पूरे सेशन में क्या होगा ताकि आपको डिटेल में समझ में आ जाए। तो इस सेशन में हम सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट से शुरू करेंगे, थोड़ा मोटिवेशन जरूर होता है। इस वीक का शेड्यूल दिखाता हूं मैं आपका, अगर आपने कोई सेशन मिस कर दिया है तो। आ, फिर पिछले सेशन के जो हमारे होमवर्क के विजेता हैं, जिन्होंने कमेंट्स में बिल्कुल सही जवाब दिया था होमवर्क का, उनका नाम दिखाएंगे, तालियां मारेंगे। पिछले सेशन को रिकैप करते हुए हम एक मेंटी क्विज करेंगे। पिछले सेशन में हमने सीखा था standard incident rays of lenses. उसके बाद हम करेंगे ray diagram of concave lens, जो आज का टॉपिक है। फिर इससे रिलेटेड एनसीईआरटी के सारे सवाल जो एनसीईआरटी में हैं और previous year questions plus important questions from this topic, and then at the end again will do one more Menti. तो दो मेंटी और बहुत सारे अमेजिंग सवाल आज आपका इंतजार कर रहे हैं। आखिर में जो मेंटी होने वाली है ये वो सवाल है जो डेफिनेटली आपके इस साल के बोर्ड एग्जामिनेशन में भी आ सकता है। तो प्रोबेबली समवेयर अबाउट 8:35, 8:40 के आसपास हम प्रिसाइसली यहां वो सवाल कर रहे होंगे, तो मिस आउट मत करना। 30-40 मिनट का भी सेशन नहीं है, एक्चुअली फोड़ देते हैं, ठीक है। आप लोग रेडी हो? प्रतिष्ठा जी नमस्ते, बल्ले बल्ले। आपको दिख रहा होगा कि चैट में एक लिंक पिंड है, यही लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। This is Vedantu 9th and 10th physics dedicated shorts channel, उसमें भी आप जाकर सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि भाई वहां पर और बहुत अमेजिंग चीजें होती है शॉर्ट्स में। आपका सिलेबस हम वहां पे कंप्लीट करते हैं शॉर्ट्स के थ्रू, तो आप देखना इलेक्ट्रिसिटी मैंने डाल दिया, मजा आएगा आपको। मैं बहुत अच्छा, आप लोग कैसे हो? रुद्रानी जी I know नहीं हुआ शेड्यूल, मेरे को पता है। मैं एक्चुअली कल पूछने, आज पूछने वाला था कि क्यों नहीं शेड्यूल हो रहा है, मैं देख लूंगा एक बार, ठीक है। कैसे हो महेंद्र जी? थंडर हाईफाई करें एकदम? बिल्कुल बिल्कुल शुरू करते हैं। सर जी आज 5 बार लाइक किए हैं, thank you so much Pratishtha ji. तो जो बच्चे आप लोग, अ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो make sure to hit the like button and share the video. और अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जैसे मैं हमेशा कहता हूं, आपके लिए हर एक चीज फ्री होगी, हमारे लिए आपके लाइक शेयर सब्सक्राइब बहुत वैल्यूबल है, बहुत, ठीक है। बढ़िया, तो हम भी मस्त हैं सर, बढ़िया जी। अनुष्का जी, रिया जी नमस्ते, दीदिप्या जी, रुद्रानी जी, दिव्यांश जी, वैश जी, वैभव जी, अनुभव जी, श्रीजना जी, बल्ले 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 बल्ले, क्या बात। महेंद्र जी कह रहे हैं पीटी में फोड़ दिया, यही तो चाहिए। तो चलो, how motivated are you guys, how motivated are you? चलो मेरे साथ सब लोग एक बार थंडर हाईफाई करो, मैं समझूंगा कि उतना मोटिवेटेड आप हो, ठीक है। चलो शुरू हो जाओ थंडर हाईफाई, ठीक है। कैसे शुरू करना है, कैसे शुरू करना है, ठीक है। चालू कर रहा हूं मैं, चालू नहीं हो रहा, चैट में स्पैम नहीं हो रहा ना। चलो चलो, हाँ वही। <laughs> 3 2 1 गो।
Good job, good job everyone, क्या बात है। जब भी मैं ये करता हूं ना, सारे बच्चे चैट में कर देते हैं T H U T H U, which is थू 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 थू। थूकना नहीं है बच्चों, थूकना नहीं है, ठीक है। <laughs> आपको करना, थू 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 नहीं, ठीक है। <laughs> But anyways, get let's get it started guys. तो uh, इस हफ्ते का शेड्यूल मैं आपको दिखा देता हूँ। हमारा ये वाला जो टॉपिक आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, VIP series on power of lens, हमने किया था मंडे को मेरे ख्याल से, बहुत अच्छा सेशन किया था, देख लेना, मंडे या ट्यूसडे, एक अगस्त ट्यूसडे था मेरे ख्याल से, बहुत अच्छा सेशन था, देखना, बहुत सारे बच्चे आए थे। आज ये सेशन हो रहा है। कल एक और इंटरेस्टिंग सेशन है, how is class ten board exam paper made, ये मैंने बहुत दिल से बनाया, बहुत रिसर्च करके बनाया, देखना जरूर इस सेशन को। और उसके बाद लेंस फॉर्मूला मैग्निफिकेशन न्यूमेरिकल्स का एक सेशन, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर उनके मिड टर्म्स में आ रहा है तो थोड़ा जल्दी करवा लो, तो मैंने लेंस फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन वाले न्यूमेरिकल सेपरेटली सेट कर दिए आपके पांच अगस्त के लिए। और उसके बाद ray diagrams of convex lens करेंगे छह अगस्त को, और छह अगस्त को एक और इंपॉर्टेंट सेशन होगा, फाइव गारंटीड पांच मार्क्स के पांच सवाल गारंटीड जो आपको लाइट चैप्टर में आ सकते हैं। इनफैक्ट मैंने एक सेशन किया था इसी टॉपिक पर और वो बच्चा कह भी रहा था कि सर आपके पांच सवालों में से दो तीन सवाल तो आ गए हमारे पीटी में, तो देखना जरूर इसको, ठीक है। चलो, पिछले सेशन जैसे मैंने कहा था टॉपिक थी, ये आपका होमवर्क था। Which of the rays shown below follow the laws of refraction, बताइए भाई, यहां पर आपके सामने कितने हैं, चार रेज हैं, इन चार रेज में कौन से रेज आपके लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन फॉलो कर रहे हैं। इनफैक्ट आपको बस इतना बताना है कि इनमें से स्टैंडर्ड इंसिडेंट रे कौन सा है। बिल्कुल रखेंगे अनुष्का जी, बिल्कुल रखेंगे। सर आज पिक्शनरी गेम नेक्स्ट लेवल था, है ना दीदी जी, मेरे को बहुत मजा आया, मेरे को भी बहुत मजा आया था, बिल्कुल सही कहा। कल स्कूल में ह्यूमनाइज स्टार्ट होगा, बीस मिनट देखकर जाऊंगी, ये हुई ना बात, तुम मेरी स्टूडेंट समझ गए। सेकंड वाला बिल्कुल सही कह रहे हो आप लोग, है ना। पहला रे देखो पैरेलल जा रहा है और सीधा निकल रहा है, ऐसा तो रिफ्रैक्शन होता ही नहीं है। तीसरा रे देखोगे तो भाई पैरेलल जाके नीचे चला गया। चौथा रे पैरेलल जाके सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकल रहा है, टू एफ टू से निकल रहा है, वो भी गलत, ठीक है, सब गलत, सब गलत, सिर्फ दूसरा रे है। If a ray is parallel to principal axis must pass through the focus, that is the standard incident ray. तो सेकंड वाला बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया गाइस, ठीक है। तो हमारे सबसे पहले हमारे चैट में कमेंट्स में जवाब देने वाले बच्चे थे जिक्र जी, कहाँ है मेरी जिक्र, हर दिन आती आज दिख नहीं रही मेरे को। जिक्र जी कॉन्ग्रेचुलेशंस, तारा रारा आप लोग को भी, ठीक है। और हमारे अरविंद जी भी on the second point, Virat Kohli ji हमारे, बाप रे, अनुभव जी क्या बात है, अनुभव जी भी हमारे यहाँ पे, क्या बात है, ठीक है। और यहाँ पे दिख रहा है रिया जी भी आगे, रिया जी मेरे को बोल रही थी यहाँ पे हाय सर बल्ले बल्ले, रिया जी आप भी हो यहाँ पर। आ, संयोग जी भी है, second one is correct, yes. दीदी दिव्या जी आप भी हो यहाँ पर, क्या बात है। अनुभव जी हो, देखो अनुभव जी प्रेजेंट सर बोल रहे हैं। हमारे वेदिका गोस्वामी जी भी हैं, सबके लिए तालियां हो जाए। ये हमारे होमवर्क के रॉकर्स है। आज भी मैं आपको एक होमवर्क दूंगा सेशन के एंड में, देखते हैं कौन बच्चे जवाब देते हैं, ठीक है। तो बल्ले बल्ले के साथ चलो फ्लैशबैक क्विज करते हैं, ठीक है। सारे बच्चे रेडी हो जाओ, मैं मेंटी आपके सामने खोलने वाला हूं अभी, जल्दी जल्दी रेडी हो जाइए, है ना।
हाँ ईमेल यहाँ खोल दिया मैंने, अरे यार एक सेकंड बच्चों, ठीक है, हाँ जी मेंटी का लिंक खोल रहा हूँ बच्चों, एक सेकंड ना, आप लोग रेडी हो जाओ। मेंटी का कोड बता रहा हूँ, तब तक आप ज्वाइन कर लो। मेंटी डॉट कॉम पे जाना है सारे बच्चों को, ठीक है, भूलना नहीं है, मेंटी डॉट कॉम पे जाना है और आपका कोड मैं जल्दी से बता देता हूँ, अभी आपके सामने सामने स्क्रीन पर आ भी जाएगा, ठीक है, ये रहा भाई, ठीक है, ग्रेट। तो भाई कोड देख लो स्क्रीन के ऊपर one seven three seven two four zero five है, ठीक है। सारे बच्चों को मेंटी डॉट कॉम पे जाना है और कोड डालना है one seven three seven two four zero five, इसके साथ आप ज्वाइन कर लोगे। जल्दी जुड़ जाओ बच्चों, सारे बच्चे जल्दी जुड़ जाओ, चलो चलो चलो, क्या बात है प्रतिशा जी, बहुत बढ़िया। सर एक मिनट रुकिए, बहन से फोन छीन के लाती हूँ। बिल्कुल अनुष्का जी। <laughs> जो बच्चे लैपटॉप यूज कर रहे हैं आप लोग के लिए बहुत ईजी है, एक नया टैब खोलिए, वहां पर मेंटी डॉट कॉम डालिए, कोड डालिए। जो बच्चे फोन में देख रहे हैं स्प्लिट स्क्रीन करके करिए, वो ईजी रहेगा, वरना यूट्यूब बंद हो जाता है जिसका प्रीमियम अकाउंट नहीं होता यूट्यूब पर, है ना। चलो हाँ बिल्कुल, आरके गेमर जी बताइएगा। Java not tab your laptop, so sorry. ओ हो हो, ऐसा भी अनुष्का जी, यार फोन पे कर लो, फोन पे खेल लो, ठीक है। चलो मैं शुरू करता हूँ, ठीक है। थ्री टू वन, क्विज आपके सामने ये रहा। पहला सवाल आपके सामने, रुक, अरे रुक गया, अरे अरे जल्दी जल्दी ज्वाइन करो। What happens to the rays passing through the center of lens, क्या होता है? Remains undeviated, passes through the focus, pass through the center of curvature, कान से। क्या बहुत इजी सवाल है। ये हमारा तीसरा स्टैंडर्ड इंसिडेंट रे था। मैंने पापा का फोन ले लिया, बहुत बढ़िया प्रतिष्ठा जी, ऐसे करना होता है। सुखमन जी फिर से मेरा नाम नहीं आया होमवर्क रॉकर्स में, कोई बात नहीं सुखमन जी, आपका नाम भी ले लिया मैंने, ठीक है, बढ़िया। Yes, remains undeviated is absolutely correct answer, congratulations. पचास से ज्यादा बच्चे जुड़ चुके हैं अभी, बहुत अच्छी बात है। लीडर बोर्ड देख लेते हैं एक बार। Send Elmo ji on the top, नाम लिखने का वक्त नहीं मिला बच्चे को। अनुभव जायसवाल जी, एक sir fan, thank you so much Anubhav ji, मैं आप लोगों का फैन हूँ। हृगराज जी, अंशन व्यंस जी नमस्ते, थैंक यू बेटा। अरविंद, अनुष्का आपकी शेरनी, yes Anushka you are my शेरनी। Abhinav Jain ji, thank you so much बेटा। Arunava ji, thank you so much Arunava. Di Deepiya ji, sir why so handsome, hi hi, मैं कि गुल्लू भैया। <laughs> Shubham ji congratulations. Moving to the second question, let's get started people. चलो चलो चलो, सेकंड क्वेश्चन। आपका भी नहीं है प्रतिशा जी, कोई बात नहीं, आप लोग सब तो मेरे दिल में रहते हो। हाँ जी, तो the diagram showing the correct path of the ray after passing through the lens is shown. The diagram showing the correct path of the ray after passing through, कौन सा है भाई बताइए? इन चार में से सही स्टैंडर्ड इंसिडेंट रे कौन सा है? अरे यार ये भी बहुत इजी है क्योंकि इनमें से तो आप कर ही लोगे।
चलो sir, doubt, light energy is absorbed by the medium, then where does this energy go? Law of conservation of energy. Yes, very good question बेटा। Uh, अस, अस्तिक्या जैन जी, अस्तिक्य, असित, अस्तिक्या जैन है ना। आई एम होपिंग मैं आप, सॉरी मैं आपका नाम थोड़ा सा अगर मिसप्रोनाउंस कर रहा हूं तो बेटा काफी अच्छा क्वेश्चन है। लाइट एनर्जी अब्जॉर्ब होती है you know in the form of kinetic energy molecules में, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन उसे as a kinetic energy utilise करते हैं, ठीक है। आगे जाकर इलेवेंथ ग्रेड में आप एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट पढ़ोगे जिसको कहते हैं इलेक्ट्रो, भूल गया मैं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। हाँ करेक्ट, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ोगे आप, जिसमें आपको समझ में आएगा कि लाइट एनर्जी अब्जॉर्ब करने के बाद हर एक मेटल, हर एक बॉडी के अंदर के इलेक्ट्रॉन्स आ, क्या कहते हैं, अब्जॉर्ब करते हैं लाइट एनर्जी को और एक्साइटेड स्टेट में चले जाते हैं और काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में उसको रिलीज करते हैं, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया। तो first, second and third actually were right. सिर्फ आपका चौथा रे डायग्राम गलत था जिसमें आपका डायग्राम ऐसे ऐसे बना हुआ था। ये फर्स्ट एंड सेकंड ओनली क्यों कर दिया आपने, हैं बेशर्मा, भूल गए इतने जल्दी। मानसी जी नमस्ते। तो सेल टेनबो जी, अंश जी, शुभम, अभी, प्रतिष्ठा, जयश्री, हर्ष, Rakshita, thank you so much बेटा, मी टू। जॉनी, महेंद्र आ गए हराने, क्या बात है। अक्षांत जी <coughs> क्लास इलेवन के लिए वीडियो मैंने कल बता देता ना अक्षांत जी बेटा, मैंने कल बता देता आपको। Rakshita hi sir, big fan. Rakshita ji नमस्ते, thank you so much, big fan, same here. Here we go for the last question of the flashback quiz, then we'll be starting the concave lens question. Net ने गड़बड़ कर दी रिया जी, कोई बात नहीं सर। ये सेकंड क्वेश्चन मेरे पीटी वन एग्जाम में आया था। आयुषी जी, मैं तो कहता ही हूँ, मैं इंपॉर्टेंट सवाल करवाता हूँ। <laughs> मैं करवाने जो सवाल होते हैं वो इंपॉर्टेंट ही होते हैं, बोर्ड में आते हैं आपके। If an incident ray passes through the focus, the reflected ray will pass through the pole, be parallel to the principal axis, retrace its same path, pass through center of curvature. बताइए, बहुत ही सवाल है। हम्म, अरे हरीश जी कैसे हो आप? हरीश जी मैंने देखा था आपके मैसेज हमारे कमेंट्स में भी देख पड़ा था। Thank you so much for that बेटा, thank you so much for the love. 58 people have voted down in yes, be parallel to the principal axis is absolutely correct. Very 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 good. Second option is absolutely correct. Ray diagram याद करो, जो रे फोकस के थ्रू निकलती है पैरेलल हो जाती है, वो पहले स्टैंडर्ड इंसिडेंट रे के ऑपोजिट होती है, है ना, मिस्टर फोकस वर्सेस फोकस। चलो, ओए होए, शुभम जी टॉप कर रहे हैं, वेरी क्लोज, हाँ very close. I think Ansh and Vansh is winning. Yes, very close, very close game. आखिरी सवाल में अंश एंड वंश ऊपर आ गए, बहुत बढ़िया अंश वंश वंश जी, बहुत बढ़िया। शुभम सेंट एल्मो जी, मानसी जी, प्रतिष्ठा जी आगे, प्रतिष्ठा जी क्या बात है, ये नाम मैं नहीं पढ़ पा रहा हूँ, so sorry. Mahendra ji, Johnny, Akshansh and Watson, absolutely fantastic.
हाँ बिल्कुल रिया जी, ठीक है। तो बेटा मैं आप लोग के लिए एक और सरप्राइज देता हूँ, जो सेशन के एंड में मेंटी क्विज होने वाली है कॉन्केव लेंस के ऊपर, उसमें हम बेट रखेंगे और बेट रखने पे अगर आप जीतते हो तो कुलदीप सर को प्रैंक कॉल किया जाएगा। अगर मान लो आप हारते हो तो कुलदीप सर के सेशन में आपको कमेंट में कुछ करना पड़ेगा जो हम कहेंगे, ठीक है। अभी एंड तक वेट करना। चलो thank you so much Anshan ji, fantastic job. Let's get the session started now, ठीक है बेटा। अब आते हैं हमारे ray diagrams of concave lenses पे, ठीक है, करते हैं शुरू। तो बल्ले बल्ले बोलो जल्दी से। हाँ जी अक्षांत जी, बिल्कुल नाइन्थ पोजीशन पे थे आप। Late join Anmol ji, yes I can see, क्या बात है। अभी जी नमस्ते, बढ़िया, चले शुरू कर लें। अरे शारवनी जी कैसी हो आप, बहुत दिनों के बाद। <laughs> चलो ठीक है। What are standard incident rays, sorry गलत सवाल हो गया, ठीक है। तो आपको पता है कि कॉन्वेक्स मिरर, हाँ सर आज तो कॉन्केव लेंस पढ़ रहे थे, कॉन्वेक्स मिरर कहां से बताता हूं यार, सबका रीजन होता है, है? सर हमने तो सोचा भी नहीं था, आप ही ने खुद पूछ लिया, I know. <laughs> कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल कहां होता है? जहां पर आपको ज्यादा चीजें देखनी होती है छोटी सी जगह पर, जैसे कार के रियर व्यू मिरर्स, वहां पर पीछे का पूरा रोड देखना होता है, पीछे में स्कूटी स्कूटी में आने वाले लोगों को देखना होता है, आ, और पीछे का पूरा आसमान देखना होता है आप लोगों को, है ना, बहुत जरूरी होता है। तो इतनी सारी चीजें एक छोटी सी जगह पे देखनी होती है, जैसे यहां पर है ना, ये टर्निंग पे रखने वाले मिरर्स हैं, जंक्शन मिरर्स, जहां पर यहां से आने वाली गाड़ियां भी दिखती हैं, यहां से आने वाली गाड़ियां भी दिखती हैं। मान लो अचानक, मान लो ये मिरर ना होता तो अचानक से अगर यहां से कोई गाड़ी आती सीधा किसी टकरा नहीं जाती टर्न करते वक्त, दिखता नहीं ना वो, करेक्ट है, सही बात है। तो जहां पे ज्यादा चीज देखनी पड़े। तो अब सवाल यहां पर यह आता है, हमारे दरवाजे के ऊपर एक डोर लेंस भी होती है, हमारे दरवाजे के ऊपर एक डोर लेंस होती है, हमारे हम हमें से बहुत सारे लोगों के घर पे होगी, है ना, जिसके थ्रू डोर के थ्रू देखते हैं। अब ये भी हमें एक वाइडर व्यू देता है, हमें सिर्फ जो इंसान सामने खड़ा है वो दिखता नहीं है, है ना, हमें पीछे का पूरा बैकग्राउंड दिखता है कि पूरे ग्रुप के साथ, गैंग के साथ मारने तो नहीं आ गया, हत्या तो नहीं मारी हमारे आज, है ना, पार्सल डिलीवरी आया है भाई, फेंक के तो नहीं चले गए चीजें, डोर पे नॉक कर रहे हैं, कौन नॉक कर रहा है, दिख तो जाए। और ये सारे वर्चुअल और इरेक्ट भी दिखते हैं, इन्वर्टेड नहीं दिखते हैं। तो जल्दी से बताइए कौन सा लेंस होगा, क्योंकि मिरर तो है नहीं है, क्योंकि आर पार दिख रहा है आपको, ट्रांसपेरेंट है, तो ये मिरर ये लेंस कौन सा होगा, कॉन्वेक्स होगा, कॉन्केव होगा, जल्दी बताइए। Very good Vishwa, very good Deepika, Harish, convex Harish, सोचो।
मैंने बताया था आप लोगों को। Very good, very good. Yes, the answer to this question is not convex, it is concave. हमेशा याद रखिएगा, कॉन्वेक्स मिरर और कॉन्केव लेंस एक जैसे एक्ट करते हैं। कैसे? एक जैसे। तो अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं इसी बेसिस में, जल्दी से मुझे बताइए कि कॉन्वेक्स मिरर के कितने रे डायग्राम्स थे? जल्दी बताइए मुझे, कॉन्वेक्स मिरर के कितने रे डायग्राम्स थे? मिरर, अगर आप लेंस, अगर ये टॉपिक मेरे साथ पढ़ रहे हो तो आपने मिरर ऑलरेडी पढ़ लिया है मेरे ख्याल से, मेरे साथ या स्कूल में कहीं ना कहीं। कितने रो, दो रे डायग्राम्स थे। तो एग्जैक्टली वैसे ही कॉन्केव लेंस के भी सिर्फ दो रे डायग्राम्स हैं, क्योंकि इन दोनों के प्रॉपर्टीज एग्जैक्टली मिलते जुलते हैं। आपने वो समझ लिया होगा जब आपने मेरे साथ फोकस का सेशन किया होगा, है ना। जैसे कॉन्वेक्स मिरर एक वर्चुअल फोकस बनाता है, डाइवर्जिंग मिरर है, वैसे ही कॉन्केव लेंस भी एक डाइवर्जिंग लेंस है, वो वर्चुअल फोकस बनाता है। तो कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स मिरर के प्रॉपर्टीज एक दूसरे से एब्सोल्युटली सिमिलर है। तो अभी हम वही करने वाले हैं। तो आपको मुझे बताना है गाइस कि कॉन्वेक्स मिरर के सीन में ऑब्जेक्ट सबसे पहले कहां रखा गया था? सोचो और बताओ, ऑब्जेक्ट सबसे पहले कहां रखा गया था कॉन्वेक्स मिरर के केस में? ऑब्जेक्ट पोजीशन क्या पहला? इंफिनिटी। बहुत बढ़िया अनीश, यस, रखा गया था इंफिनिटी पे। इमेज कहां बना था? वर्चुअल बना था, इरेक्ट बना था, डिमिनिश्ड बना था। abhishek sir बोल बोल के थक चुके हैं कि vedantu का वेद याद रखोगे तो कॉन्वेक्स मिरर की इमेज प्रॉपर्टीज याद रहेंगी, वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड। बिल्कुल सही, ठीक है। दूसरा इमेज पोजीशन क्या था? दूसरा इमेज पोजीशन था, आप ऑब्जेक्ट को कहीं पे भी रख दो, इमेज तो जहां बननी चाहिए वहीं बनेगी, फर्क नहीं पड़ता, हमेशा वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश बनेगी। ये अब हम प्रूव करके दिखाते हैं कॉन्केव लेंस के केस में। ऑब्जेक्ट को हमने रख दिया इंफिनिटी पे, कहां पे रख दिया है? ऑब्जेक्ट को हमने रख दिया है इंफिनिटी पे। अब हम देखते हैं कि इमेज कहां बनता है। जब ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रखा जाता है तो रेस आती कैसे है? हम ये अज्यूम करते हैं कि रेस पैरेलल आ रही है, और अगर रेस पैरेलल आती है बच्चों ऑन ए कॉन्केव लेंस, उनके साथ क्या होता है? ये हमने पढ़ा था फोकस वाले केस में। क्या होता है भाई? कॉन्केव लेंस है, डाइवर्जिंग लेंस है, वो डाइवर्ज कर देती है रेस को, है ना, वो रेस को डाइवर्ज कर देती है ऐसे। ये गया रिफ्रैक्टेड रे, ये गया रिफ्रैक्टेड रे, ये भी गया और ये भी गया भाई, सारी रेस रिफ्रैक्ट हो जाती हैं। फिर हम क्या करते हैं, हम इन सारे रिफ्रैक्टेड रेस को प्रोजेक्ट बैक करते हैं, है ना, प्रोजेक्ट बैक करते हैं और तब जाकर हमें इस लेंस का फोकस मिलता है। और यहीं पे जाकर जो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे रखी गई है उसकी इमेज बनती है। क्या ये इमेज रियल है? जवाब है बिल्कुल नहीं। क्यों? प्रोजेक्ट बैक करने के बाद ये इमेज बनी है on the same side of the object, तो ये इमेज वर्चुअल है। हर एक वर्चुअल इमेज इरेक्ट इमेज होती है। क्या आपको इमेज दिख रही है? जवाब है बिल्कुल नहीं। तो ये हो गई हाईली डिमिनिश्ड इमेज। ये हो गया, अगर मान लो वेद को खांसी आ गई तो <coughs> वेद, ठीक है, इसलिए एच बीच में रख दिया। तो वर्चुअल, इरेक्ट और हाईली डिमिनिश्ड इमेज यहां पर बनता है। So when the object is at infinity, Image is formed at the focus, नकली इमेज, बिल्कुल सही कहा आपने। ब्लू स्काई जी नमस्ते यार, बुड़बक इमेज है, सबने नाम दे दिया भाई बुड़बक इमेज, ठीक है। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया गाइस, फैंटास्टिकली ऑसम, ठीक है। रेडिकल जी बोल रहे हैं हेलो अलग सर, नहीं बेटा अलग सर तो बहुत ऊपर है, हम छोटे मोटे टीचर्स हैं। अर्पण इमेज <laughs> हो सकता है। <laughs> ठीक है, बढ़िया, चलो अब शुरू करें, अब आगे बढ़ते हैं। ये क्लियर हो गया, ये हो गया आपका पहला रे डायग्राम कॉन्वेक्स मिरर के एग्जैक्टली सिमिलर है ना, कॉन्वेक्स मिरर के एग्जैक्टली सिमिलर। अब हम आगे बढ़ेंगे to find out second position, ठीक है। मान लो कॉन्केव लेंस के सामने हमने कहीं पे तो ऑब्जेक्ट रख दिया, कहीं पे, अभी फिलहाल कहां रखा है भाई, बियॉन्ड टू एफ टू रखा हुआ है, कहीं पे हमने रख दिया, ठीक है, कहीं पे हमने ऑब्जेक्ट रख दिया। तो अभी हम इस्तेमाल करेंगे स्टैंडर्ड इंसिडेंट रेस का और पता करेंगे कि भाई इमेज बुड़बक बनता कहां पे है, ठीक है। तो मैं बताऊंगा, आप लोग जवाब देना। तो बच्चों अगर रे पैरेलल है तो क्या होगा, जल्दी बताओ। अगर रे बुड़बक पैरेलल है तो क्या होगा, जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे। मोह माया वाली इमेज, बिल्कुल हाँ, डाइवर्ज आउट होगा। ऐसा लगेगा कि अरे यार ये कॉन्केव लेंस है बेटा, कॉन्वेक्स नहीं है, एफ टू मत बोलो, एफ वन से पास होगा। बहुत बढ़िया रक्षिता, बहुत बढ़िया रिशन, यस सुखमन जी बहुत बढ़िया, यस। पहले तो भाई वो डाइवर्ज होगी, है ना, पहले तो वो डाइवर्ज आउट हो जाएगी और उसको हम प्रोजेक्ट बैक करेंगे तो एफ वन के थ्रू निकलेगा। तो ये होगी आपकी incident ray number one, refracted ray number one, ठीक है, ये हो गई आपकी पहली स्टैंडर्ड इंसिडेंट रे। अब हम दूसरी बनाएंगे। दूसरा कौन सा होता है सर? मान लो अगर एक रे F2 के पास ऐसा लगे कि वो F2 से गुजरेगा तो क्या होगा? If a ray appears to pass through the focus, it will become parallel to the principal axis. Correct guys? It will become parallel to the principal axis. इसको भी प्रोजेक्ट बैक करेंगे तो ये हो गया आपका क्या, इंसिडेंट रे नंबर टू, और ये हो गया आपका रिफ्रैक्टेड रे नंबर टू। इसको भी प्रोजेक्ट बैक करेंगे तो देखो भाई ये यहाँ पे इंटरसेक्शन हो रहा है। तीसरा वाला ही बना देते, कंफ्यूजन क्यों छोड़े, तीसरा वाला भी बना देते, कंफ्यूजन क्यों छोड़ना है ना। संयोग जी बताइए, संयोग जी बोल रहे हैं नो सर, नहीं ऐसा नहीं होगा। क्या होगा भाई बता दो मेरे को भी, कुछ और, कुछ और होता है क्या? है? कॉन्केव लेंस डांस करने लग जाता है, बताना जरूर, ठीक है। तीसरा ray, if a ray tries to pass through the optical centre it will go undeviated. तो यहां पे आपको दिख रहा होगा कि भाई इंटरसेक्शन इन दोनों की यहीं पे हुई है और जहां पे इंटरसेक्शन होती है वहीं पे इमेज बन जाता है। तो भाई इस टॉप से हमने उठाया था लाइट रेस, तो टॉप का इंटरसेक्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। तो कैसा इमेज बना हुआ है, प्रोजेक्ट बैक करने के बाद इमेज भी नहीं है तो वर्चुअल है, और देख सकते हो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है तो इरेक्ट है, और देखोगे आपका इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा है तो डिमिनिश्ड है। वेदांतों का वेद याद रख लो, आपका कॉन्सेप्ट खत्म, वर्चुअल इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड।
तीनों रेस का हमने इस्तेमाल कर दिया। एग्जामिनेशन में आपको जरूरी नहीं है कि तीनों रेस का इस्तेमाल करना है, आप किन्हीं दो रेस का इस्तेमाल कर सकते हो कि आपको इंटरसेक्शन तो दो रेस से मिल जाएगा। Simple, very simple question, don't have to worry about it, very simple, done. बढ़िया, तो बोलो जोर से बल्ले बल्ले, hit the like button if in case you haven't yet then, है ना, ठीक है, done, sorted guys, take a picture if in case you want to. हम्म, अब I am pretty sure you might be wondering कि सर व्हाट इफ हम ऑब्जेक्ट को कहीं और रखकर देखें क्या? और रख के देखते हैं, रख के देखते हैं, why not, why not, let's, let's do it. चलो ठीक है, तो इस बार हमने ऑब्जेक्ट को बियॉन्ड टू एफ टू से पास ला दिया, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। तो एक रे पैरेलल आई, diverge out, projected back, focus. दूसरी ray appears to pass through the focus, becomes parallel, project back, intersection. A ray passing through the optical center goes undeviated. कहां बना image? Look at this image very carefully. The image is still virtual, erect and diminished. And be very mindful about this one more uh, interesting question. Where is the image formed? Between focus and optical center. Like convex mirror. Convex mirror में image is always formed between pole and focus. Same way here, image is always formed between focus and optical center. There is no difference. Even in the previous case, you can see. So your image never leaves the focus. When the object is at infinity, image is formed of the focus. It never leaves the focus. Now there is one more question which comes in board examination. I'm not gonna ask you that right now. और मुझे chat में spam चाहिए. If I bring the object closer to the lens, if I bring the object closer to the concave lens, which direction does the image move? Towards the lens or away from the lens? <laughs> Yes, Vishwaji. Away, towards. So you can see very, very well that there is a confusion here. Now I would like you guys to put some common sense into it. ठीक है, थोड़ा सा common sense डालते हैं। ऑब्जेक्ट जब सबसे दूर इन्फिनिटी पे है, इमेज कहाँ है? फोकस पे। जब मैं ऑब्जेक्ट को पास लाया, बियॉन्ड टू एफ टू रखा, कहाँ, कहाँ बना इमेज? तो लेंस के पास आया, दूर गया? पास ही आया ना। <laughs> So always remember guys, object distance is directly proportional to image distance in the case of concave lens. Object distance कम होगा, इमेज डिस्टेंस भी कम होगा, मतलब दोनों टुवर्ड्स द लेंस जाएंगे। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ज्यादा होगा, इमेज डिस्टेंस भी ज्यादा होगा, दोनों अवे फ्रॉम द लेंस जाएंगे। इसको याद रखिएगा कॉन्केव लेंस के केस में। ठीक है, बढ़िया, ऑसम। चलो भाई आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ने का क्या है, हो गया, पीवाईक्यूज करते हैं अभी, क्योंकि इससे रिलेटेड एनसीईआरटी में कोई सवाल नहीं है, कॉन्केव लेंस का कोई सवाल नहीं है, लेकिन हाँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, दिखाता हूं मैं आपको। 2013 का सवाल देख लो, कंटेंट टीम के लिए एक बार तालियां हो जाए यार, ढूंढ ढूंढ के 2013, 10 साल पुराना सवाल उठाकर लाए वो, कि ऐसा कोई सवाल ही ना हो जो बच्चों से मिस हो जाए, करवा के छोड़ेंगे, है ना। सविता जी बताना क्या डाउट है आपका। सहयोग जी थैंक यू समझ, आप समझ गए आप, क्या बात है, ठीक है, बताइए इसमें क्या सवाल है भाई, देखते हैं। हाँ, draw ray diagram to show the path of the refracted ray in each of the following cases, a ray of light incident on a concave lens. ये तो भाई एकदम सिंपल केस है, ये सारे स्टैंडर्ड इंसिडेंट रेस के बारे में पूछ रहा है आपसे, आपको वही करना है। तो आप देखोगे आपके सामने एक कॉन्केव लेंस है, आपको ऑप्टिकल सेंटर बनाना है, एफ वन बनाना है, टू एफ वन बनाना है। मैं आपको बताता हूं कि किन गलतियों की वजह से आपके मार्क्स कट सकते हैं। ये सब बनाना ही बनाना है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Is parallel to its principal axis. तो अगर एक रे, अब देखो इसके बाद आपको सेंटर में लेंस के एक लाइन खींच देनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लाइट रेस को आपको उस सेंट्रल लाइन तक ले जाना है, उसके बाद ही करना है जो करना है, ठीक है। अब इंसिडेंट रे पर आपको लाइन बनानी है, आपको लाइन बनानी है, एरो बनाना है। एरो मार्क नहीं बनाओगे तो मार्क्स कट जाएंगे। हो सके तो उसके ऊपर इंसिडेंट रे ऐसे आईआर करके लिख भी देना, और उसके बाद रे गई उस पर भी एरो मार्क बनाना है, फिर रिफ्रैक्टेड रे लिख देना, उसको फिर डॉटेड लाइन से प्रोजेक्ट बैक करना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, डायग्राम बनाते हो तो भाई साहब पेंसिल से ही बनाना, पेन से बना दिए मैं खुद आकर आपके मार्क्स काटूंगा बोर्ड एग्जाम्स में, ठीक है। Sir I am from Uttarakhand, बेटा नमस्ते, welcome to this session, है ना। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। ये पहला हो गया। दूसरा क्या है, is passing through its optical centre, तो आपको पता ही है अगर एक रे ऑप्टिकल सेंटर के थ्रू पास होती है तो इट गोज अनडिविएटेड। तीसरा क्या है, is directed towards its principal focus, बहुत बढ़िया। तो अगर एक रे फोकस की तरफ डायरेक्टेड होती है तो वो पैरेलल निकलती है, ठीक है। ये तो हमने बना दिया भाई, तीनों तीनों कर लिया हमने। कोई और सवाल है? 2020 का सवाल भी है, क्या सवाल पूछ रहा है? Draw ray diagram in each of the following cases to show the formation of image when the object is placed anywhere in front of a concave lens. कहीं पे भी, कहीं पे भी रख दिया गया है तो फिर आप कोई भी इमेज बना सकते हो, जो इमेज हमने अभी आ, कुछ देर पहले बनाया था, है ना, ये इमेज ही बना सकते हो, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। देखो 2020 में भी आया, 13 में भी आया, क्या बात है। कर लें क्विज, डन देन, क्विज कर ले, लेट्स डू इट। तो मैंने बोला था आपको कि एग्जैक्टली एट 8:35 और 30 I will be taking the quiz, will doing most important questions. I think we are right on time, ठीक है। तो जल्दी से शुरू कर दो फिर। अरे Rakshita ji, I was just doing some South Indian accent, it was not specific to Amritsar, but ठीक है चलो। तो मैं आपको क्विज खोलकर यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो जब तक तब तक आप ज्वाइन कर लो। मैं इस बार आपको थोड़ा वक्त दूंगा ज्वाइन करने का, क्योंकि पिछले बार मेरे को लगता है कुछ बच्चे जुड़ नहीं पाए थे। तो just give me a second, है ना। मैं क्विज खोल रहा हूँ, आप लोग मेंटी डॉट कॉम पे चले जाओ फिलहाल के लिए।
हम्म, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू? ओके डन। चलो भाई आ जाओ, सबको दिख गया लिंक? कोड ऊपर सबको दिख रहा है? हाँ बढ़िया, चलो ठीक है, जल्दी से ज्वाइन करते जाओ, मैं आगे बढ़ता हूँ, आपके चैट दिख रहा हूँ मैं, ठीक है सर। आगे ही आपकी सबको रानी है ना? हाँ पता है मेरे को, बोलोगे कुछ ना कुछ, ठीक है। तो जब तक आप लोग जुड़ रहे हो, मैं बस आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर यहाँ पर कोई क्लास नाइन्थ का बच्चा है तो बेटा प्लीज जल्दी से vedantu class 9 चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। आपके लिए एक सेपरेट चैनल भी बना दिया हमने, इस चैनल पे वीडियोस हैं, आप अपने भाई बहन को प्लीज बोल देना जुड़ने के लिए। भाई अगर आपके क्लास नाइन के जूनियर से भी आपकी मुलाकात होती है तो जुड़ने के लिए बोल देना। अब वहां पर बहुत धमाका हो रहा है। And let me also tell you, Saturday को एक बहुत इंटरेस्टिंग सरप्राइज आपके सामने आने वाली है, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग सरप्राइज। तो कैसे हो भाई सब बढ़िया? सर वीआईपी सीरीज के मदद से साइंस में फुल स्कोर किया, ये Chinmay, thank you so much for that validation बेटा। सर 12 फीट ऊपर बैठकर, अच्छा sir I found 50 out of 49 in science, that is crazy. जल्दी रिवर पास करके स्कूल जाऊंगा। अच्छा ऐसा है। <laughs> गेमर जी, कुल्लू भैया भाभी मिलके स्पैम करोगे। <laughs> अच्छा ठीक है, चलो मैं आपको बाकी चीजें बता देता हूँ तब तक, है ना। तो बेटा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे हर एक चैनल के लिंक है। यार Physics तो अभी चेकआउट कर लो भी जाके, है ना, खोल के चेकआउट कर लो, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस ऑलरेडी मैंने डालना शुरू कर दिया, बड़े आपके सपोर्ट की वजह से बहुत अच्छा चल रहा है वो भी, ठीक है। और उसके बाद बेटा अगर आपको टिप्स ट्रिक्स एंड स्ट्रैटेजी चाहिए उसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट है। टेलीग्राम ग्रुप का चैनल यहाँ पर है, क्लिक करो, ज्वाइन कर लो। वहाँ पे डेली सब्जेक्ट वाइज क्विजेस जो पीवाईक्यूज होते हैं वहाँ पे भी हम प्रैक्टिस करवा रहे हैं, हम सब जगह प्रैक्टिस करवा रहे हैं भाई आपके, हम रोकते नहीं है किसी बच्चे को, ठीक है। और उसके बाद आपको डेली शेड्यूल्स मिल जाते हैं, बीटीएस मिल जाता है, मीम्स मिल जाता है, मोटिवेशन मिल जाता है, और हर एक सेशन का पीडीएफ मिल जाता है, प्लीज ज्वाइन कर लो, ठीक है। और उसके बाद आपको मिलेगा इस साल का लेटेस्ट प्लेलिस्ट हर एक सब्जेक्ट का, क्लिक करो, जो नहीं देखा है देख लो, अप टू डेट हो जाओ, और फोड़ो एग्जाम्स में, ठीक है। और 90 सेकंड्स के वीडियोस का प्लेलिस्ट भी यहाँ पर है, हर एक टॉपिक हमने 90 सेकंड्स में भी किया हुआ है, ये सारे टॉपिक्स हमने 90 सेकंड्स में किए हुए हैं। तो आप सब्जेक्ट वाइज खोलो, देखो, फोड़ो। जैसे 20 मिनट्स के वन शॉट आप देखकर फोड़ रहे हो ना, वैसे ये देखकर भी फोड़ो, ठीक है। उसके बाद वन शॉट्स के playlist, super 30, super 50, super 100 practice, assertion reasoning, case based question, revise India, Sprintex, सब कुछ है यहाँ पर।
अब बस फोड़ते रहो, ठीक है। हाँ कैंपस ब्लॉग ना बेटा, हाँ मेरे को प्रदेशा जी जाना है, मैं देखता हूँ कब मिलेगा मुझे मौका। तो पहला सवाल आपके सामने आ रहा है, ये रहा। A beam of light is incident through the holes on side A and emerges out of the holes on the other surface of the box. Which of the following could be inside the box? Hmm. 20 में 20 आए किंग सिट जी, ये हुई ना बात। So proud. What's up Arjun 1M? Sir physics में मेरे को फुल मार्क्स आए लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नहीं हो पाता। ऐसा है मानस जी, यार मेरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाला सेशन देख लो आप। इनफैक्ट मेरा आई थिंक अगला वीआईपी भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर है, आप चेकआउट कर लेना। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में जाओ, जो मैंने बताया था ना इस साल का लेटेस्ट प्लेलिस्ट, उसमें देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। तो concave lens is the absolute correct answer. मुझे पता है कि कंफ्यूजन कहां पर हुआ, बहुत सारे बच्चे कॉन्वेक्स लेंस भी कह रहे हैं, तो बेटा प्लीज ध्यान देना नंबरिंग में। बॉक्स के पहले नंबर दिए गए हैं, ठीक है। क्या नंबर दिया है? ऐसे पैरेलल रेस थे, 1 2 3 ऐसे दिया हुआ था, ऐसे दिया हुआ था 9 10, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे मेरे ख्याल से फिर ऐसे ऐसे हो गया था, हम्म, और 10 ऊपर नहीं यार, मेरे ख्याल से उस इमेज में ना 10 नीचे था, ऊपर से 1 2 3 शुरू हो रहा था। इन that case तो फिर वो कॉन्वेक्स लेंस होना चाहिए, आई थिंक कॉन्वेक्स लेंस ही होना चाहिए, कॉन्केव नहीं, क्योंकि वहां पे डाइवर्स नहीं हो रहा था। नंबरिंग मैंने भी देखी थी, मुझे लगता है कि कॉन्वेक्स होना चाहिए, है ना जिक्र जी? गलत मार्क लेना ये, हाँ करेक्ट बोल रहे हो आप, ये कॉन्वेक्स लेंस होना चाहिए, कॉन्केव नहीं चाहिए। मैंने मार्किंग ध्यान दिया था। तो रिगराज जी, हाँ जी, ये क्या सर की दीवानी कुमकुम, अरे कुमकुम जी कैसी हो? नमस्ते यार, आज देखा नहीं मैंने मैं आपको, आपको बट नमस्ते। रक्षिता जी हाई फाई, अरे बेटा लो हाई फाई। अंशन वन जी नमस्ते। Vishwa ji a much needed hug please, अरे hug to all my students, लो विश्वा जी ले लो, बढ़िया, ठीक है। Kartik Arvind Anmol Gaurav love you sir, love you too Gaurav ji, love you too बेटा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फोड़ते रहो फोड़ते रहो। High five to you Atang, high five to you. When object moves closer to a concave lens, the image by it shift. I think I gave the answer to this already. Directly proportional, directly proportional. ऐसा हो रहा है यार, एक बार रिजॉइन कर लो बेटा, रिफ्रेश कर लो, because it's already logged in. Code आपका स्क्रीन के ऊपर है 47263441, and the answer to this question is very good, absolutely fantastic, extremely proud of you guys. इस सवाल में सही जवाब देना बहुत इंपॉर्टेंट होता, क्योंकि ये प्रूव करता कि आपने समझ लिया आज के सेशन को। एब्सोल्युटली फैंटास्टिक। हाँ जी, अरे राज जी बहुत बढ़िया।
हम्म, जीत रहे हो? हाँ बिल्कुल जीत रहे हैं। हिगराज जी, अंश, ए के आर सर, दीवानी, कुमकुम जी, रक्षित, रक्षिता जी, अंश, अनवंश, विश्वा, कार्तिक, अनमोल, अरविंद एंड गौरव। भाई टॉप टेन बदला हुआ नहीं लग रहा है मेरे को, लेकिन ये बहुत क्लोज कॉल है यार। मतलब टॉप सेवन नाइनटीन हंड्रेड्स में ही है और उसके बाद वाले भी बच्चे एटीन नाइनटीज और एटीज में है। It's a very good game, very good, very competitive game guys, very very happy for you. ठीक है, आखिरी सवाल आपके सामने ये रहा। बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट होगी, आखिरी सवाल से पहले please hit the like button and share this video अगर आपको ये बहुत वैल्यू एडेड सेशंस लग रहे हैं, और सब्सक्राइब जरूर करना, press the bell icon to get notified about every session as well. ठीक है, which of the following is true for a concave lens? It can make real as well as virtual images. It can make erect and inverted images. It can only make virtual erect images. Can only make real inverted images. I think concave lens के बारे में तो आप जानते ही हो। Concave lens का हमने बता दिया। वेदांतों का वेद, yes. And okay, congratulations, 41 of you guys got it right. तो मैं एक्चुअली में रख रहा था आप लोगों के परसेंटेज का काउंट। पहले और तीसरे सवाल में 75% भी नहीं आया है, ठीक है। दूसरे सवाल में आपने काफी अच्छा किया था, दूसरे सवाल में आई थिंक 75 के आसपास आया था, लेकिन हमारा बेट हमेशा 80% का होता है। मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने कुछ कहा नहीं, बट ठीक है, आप लोग जाना नेक्स्ट कुलदीप सर के सेशन में और यही बोलना जो मेरे ख्याल से आप ही ने कहा था कि सर भाभी मिल गई, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं guys to the end of this session. Let us check out the leader board and talk about the homework question as well. ठीक है, जब तक लीडर बोर्ड सेट हो रहा है होमवर्क क्वेश्चन देख लेते हैं। Here is the homework question for all of you guys today. ठीक है, इसका जवाब मुझे चाहिए कमेंट्स में। आप कमेंट से मुझे क्या क्या चाहिए? होमवर्क का जवाब चाहिए, ठीक है, होमवर्क का जवाब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। होमवर्क के जवाब के साथ मुझे भी बताना कि आपके मिड टर्म्स का सिलेबस क्या है, ठीक है, ताकि नेक्स्ट वीक का जो सरप्राइज है थोड़ा सा और बेटर हो जाए। और ये भी बताना मेरे को कि आप लोग कैसे हो और ये सेशन कैसा था, ठीक है। मेरी हाइट अतंग जी, यार मैं, मैं ज्यादा टॉल नहीं हूं, but five point seven could be my height. Ansh and Vansh दोबारा जीत चुके हैं, क्या बात है भाई, लगातार अंश एंड वंश जी, क्रेजी यार अंश एंड वंश, कंग्रेचुलेशंस यार, absolutely mind blowing and inspiring. Thank you so much for watching this session guys, it really means a lot to me. Next session is going to be the ray diagrams of convex lens, लेकिन आई थिंक उसके अलावा हमारा कल भी एक सेशन है, वो भी मैं आपको एक बार शेड्यूल में दिखा देता हूँ so that you have a clarity on it. Telegram को तो मैंने बता दिया था, शुरुआत में मैंने शेड्यूल दिखाया था ना आपको, वो मैं थोड़ा दिखा देता हूँ आपको एक बार, है ना, so that you know when the session is gonna come. आज क्या डेट है यार, डेट क्या है आज की?
या डेट 3 तारीख है, है ना। तो ये आज का सेशन हो गया। हाँ, ये है 14 अगस्त, how is class 10 board exam paper made the reality. कल 9 बजे का एक बहुत अच्छा सेशन है, बहुत रिसर्च वीडियो के साथ मैंने बनाया हुआ है कि भाई class 10 का पेपर बनाया कैसे जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, देखना जरूर। और 5 अगस्त को भी जिस बच्चे को लेंस फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन पे न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करनी है वो भी आ सकते हैं। फिर ray diagrams of convex lens है, और अगेन 5 मार्कर्स, गारंटीड 5 मार्कर्स जो आपके पेपर में आएंगे मिड टर्म्स और बोर्ड्स पे, वो मैं करवा रहा हूं। और अगर मैंने बोल दिया कि आएंगे तो आएंगे, ऐसा आप कर लो, नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलो, पीस पीपल।